Daily Current News में अभी की खबर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष की पुण्यतिथि। आज यानी 21 जुलाई को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष Womesh Chandra Bonnerjee की पुण्यतिथि है। इनका जन्म 29 दिसंबर 1844 को कलकत्ता में एक उच्च मध्यम वर्ग के ब्राह्मण परिवार में हुआ था। वर्ष 1864 में इन्हें कानून की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड भेजा गया था। इंग्लैंड जाने से पहले इन्होंने गिरीश चंद्र घोष की बंगाली अखबार शुरू करने में सहायता की थी। वर्ष अठारह में इन्होंने कलकत्ता उच्च न्यायालय में अदालत की अवमानना मामले में surendra nath benerjee का बचाव किया था। इन्होंने अठारह में बॉम्बे में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सत्र की अध्यक्षता की। वर्ष अठारह में इलाहाबाद में बनर्जी एक बार फिर पार्टी के अध्यक्ष बने। 21 जुलाई 1906 को इकसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। चलिए जानते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में। इसकी स्थापना वर्ष अठारह में ए ओ ह्यूम द्वारा की गई थी, जो एक सेवानिवृत्त सिविल सेवक थे। इसका पहला सेशन पूना में आयोजित होने वाला था, लेकिन वहां हैजा के प्रकोप के कारण इसे बॉम्बे में आयोजित किया गया। Womesh Chandra Bonnerjee इसके पहले अध्यक्ष बने। यह ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता के लिए हुए विभिन्न भारतीय आंदोलन के केंद्र में रही थी।
पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक. ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे दृष्टि पीसीएस चैनल पर प्रसारित होता है।